Okay, तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि Entity Framework क्या है और Entity Framework Core क्या है, उसका इंट्रोडक्शन करेंगे। So first of all Entity Framework Core क्या है कि ऑब्जेक्ट रिलेशनल मैपर फ्रेमवर्क है जिसके थ्रू हम डेटा एक्सेस कर सकते हैं इन डॉट नेट। ये जो है आपके साथ, आपके पास जो है वो डॉट नेट कोर के साथ रिलीज़ किया गया है और it is a it is an extensible lightweight and open source and cross platform version of the Entity Framework data access technology. जो हमारे पास डेटा एक्सेस टेक्नोलॉजी MVC के अंदर यूज़ हुई होती थी, Entity Framework डॉट नेट के अंदर जो यूज़ होता था डॉट नेट फ्रेमवर्क के अंदर, ये उसी का एक लाइट वेट ओपन सोर्स और प्लेटफॉर्म क्रॉस प्लेटफॉर्म वर्जन है, ताकि इसके थ्रू हम डॉट नेट कोर के अंदर जो है वो डेटा एक्सेस कर सकें। तो जब हम डॉट नेट कोर के अंदर डेटा एक्सेस का काम करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें Entity Framework Core को इंस्टॉल करना पड़ता है। So basically what is an ORM? तो आपके पास जो ORM stand for, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि ORM क्या है, एक ऑब्जेक्ट रिलेशनल मैपर है और ये आपके पास क्या करता है, इसका जो बेसिक पर्पस है वो क्या है, it will create और classes automatically based on database table and the vice versa is also true, that is it can also generate the necessary SQL to create the database. So as a developer we mostly work with application business objects and the ORM framework generates the necessary SQL. तो यानी आपके पास, क्योंकि हम एज अ डेवलपर जो है वो एप्लीकेशन बिजनेस ऑब्जेक्ट्स के साथ काम करते हैं, तो ORM framework हमारे पास क्या करता है, नेसेसरी SQL जो हमारे पास क्रड ऑपरेशन के अंदर यूज़ होती है उसको परफॉर्म करने में हमारे लिए आसानी प्रोवाइड करता है। तो इन सिंपल वर्ड हम ऐसा कह सकते हैं कि हमारे पास जो ORM framework है वो हमारे पास एलिमिनेट्स कर देता है need for writing the most of the data access code. ठीक है, यानी जिसको हमें एज अ डेवलपर लिखना पड़ता है, तो यानी ORM को अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो उसकी मदद से हमारे पास क्या हो जाता है, हमारा थोड़ा टाइम सेव हो जाता है और जो डेटा एक्सेस के लिए हमें एडिशनल कोड लिखना पड़ता है वो हमारे पास ORM generate करके दे देता है। So why do we need to use an ORM? So basically let's understand, समझें कि हम एक एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हैं जिसके अंदर हम स्टूडेंट्स जो है वो कॉलेज के उनका डेटा जो है ना मैनेज करना चाहते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें स्टूडेंट, डिपार्टमेंट, एड्रेस, तो ये सारी क्लासेस बनानी करेंगी बन बेसिकली ये सारी क्लासेस हमें बनानी पड़ेंगी। Technically we call these classes as domain classes. So without using ORM Entity Framework और EF Core we have to write lots of data access code to perform CRUD operation. यानी अगर हम ORM का यूज़ नहीं कर रहे, यानी Entity Framework या Entity Framework Core का इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो हमें डेटा रिट्रीव करने के लिए या स्टोर करने के लिए बहुत सारा कोड लिखना पड़ेगा। For example, in order to perform CRUD operation, read, insert, update और delete from a database table, we generally need to write custom code in our application to generate the required SQL statements. यानी अगर हमें इंसर्ट करना है, सिलेक्ट करना है, तो उसके लिए हमें क्यूरीज लिखनी पड़ेंगी which can be understood by the underlying. Again अगर हमें जो है वो डेटा रीड करना है डेटाबेस से, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए भी हमें कस्टम कोड लिखना पड़ेगा। This is a very common task as a developer for us that we do almost in every application. अब अगर हम ORM का इस्तेमाल कर रहा है तो ORM क्या कर सकता है, ORM हमारे पास ये सारा काम करके दे देगा और हमारा टाइम सेव कर देगा। The ORM, ORM framework sits between our application code and the database. It eliminates the need for most of the custom data access code that we usually write without an ORM. तो ORM का जो बेनिफिट है वो यही है कि जो हमें बहुत सारा डेटा एक्सेस कोड लिखना पड़ता है। अगर आपने ADO.NET use किया तो ADO.NET के अंदर हमें कनेक्शन बनाना पड़ता था, कनेक्शन के बाद हमें कमांड बनाने, ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता था, फिर हमें क्यूरी पास करनी पड़ती थी और उसके बाद फिर जाके हमें उसको डेटा को एक्सेस करना है या उसको इंसर्ट करना है तो वो काम हमारा होता था। But in the Entity Framework what we have to do, we have to create a connection entity framework and then we can we can use the functions that it define in the ORM. So EF uh, core development approaches, आपके पास Entity Framework Core के अंदर दो डेवलपमेंट अप्रोचेस आपको मिलती हैं, that is code first and database first. So आपके पास जो EF core है वो मेनली टारगेट करता है किसको, कोड फर्स्ट अप्रोच को, और इसके अंदर जो डेटाबेस फर्स्ट अप्रोच की जो सपोर्ट है वो अभी बहुत कम है at the moment, but in future वो भी इंक्रीज हो जाएगी। बट ज़्यादातर जो फोकस होता है वो आपके पास कोड फर्स्ट अप्रोच पे होता है। अब कोड फर्स्ट अप्रोच के अंदर क्या होता है कि सबसे पहले हम कोड फर्स्ट अप्रोच में क्या करते हैं, हम अपनी डोमेन क्लासेस बनाते हैं। यानी जैसे हमारी स्टूडेंट की क्लास है, डिपार्टमेंट की क्लास है, या हमारे पास कस्टमर्स की क्लासेस हैं। तो जो हमारी डोमेन क्लासेस होती हैं हमारे प्रोजेक्ट की, हमारे एप्लीकेशन की, वो हम क्रिएट करते हैं। और फिर आपके पास जो है क्या करता है, ये जो आपका Entity Framework है वो आपको क्या क्रिएट कर दे, करके देता है, वो आपको डेटाबेस क्रिएट करके दे देता है उन डोमेन क्लासेस से। यानी आपने डोमेन क्लासेस लिखनी है, उसके बाद आपने माइग्रेशंस रन करनी है, और उसके बाद आपके पास क्या हो जाएगा, आपके पास डेटाबेस भी क्रिएट हो जाएगी और आपके पास डेटाबेस के टेबल्स भी क्रिएट हो जाएंगे विद that domain classes.
तो अगर आपके पास डेटाबेस पहले से मौजूद है और टेबल्स भी बने हुए हैं तो आप डेटाबेस फर्स्ट अप्रोच को यूज़ कर सकते हैं, जिसके अंदर Entity Framework आपको क्या करके देगा, Entity Framework आपको डोमेन क्लासेस और डीबी कॉन्टेक्स्ट फाइल बना के दे देगा। और अगर कोड फर्स्ट अप्रोच काम कर, कोड फर्स्ट अप्रोच को आप टारगेट कर रहे हैं तो उसके अंदर आपको डोमेन क्लासेस और डीबी कॉन्टेक्स्ट फाइल खुद बनानी पड़ेगी और उस क्लास से आपके पास डेटाबेस और डेटाबेस का टेबल खुद ब खुद ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएगा। So what are Entity Framework Core database provider? तो EF Core support both relational and non relational databases. This is possible due to the database provider. Database provider की वजह से आपके पास जो EF Core है वो दोनों टाइप्स के डेटाबेसेस को सपोर्ट करती है, रिलेशनल और नॉन रिलेशनल रिलेशनल डेटाबेसेस को। The database providers are available as NuGet packages. जो आपके डेटाबेस प्रोवाइडर हैं वो एज आपके पास न्यूगेट पैकेज की तरह अवेलेबल हैं। Data provider sit between the EF Core and the database it supports. तो बेसिकली जो आपके पास ये जो कोड जनरेट हो रहे होते हैं, डोमेन क्लासेस और आपकी डीबी कॉन्टेक्स्ट फाइल, ये कौन करता है? EF Core आपके पास वो काम करके देता है, but with the help of database provider. Database provider का काम बेसिकली ये होता है कि हम कौन सा डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं। EF Core database provider usually contains the functionality specific to the database is support. तो EF Core database provider के अंदर वो फंक्शनलिटी मौजूद होती है जो वो उस डेटाबेस को सपोर्ट कर रहा होता है। Functionality that is common to all database is in the EF Core component. और जो कॉमन आपके पास फंक्शनैलिटी होती है सारी डेटाबेसेस की, वो कहाँ मौजूद होती है? वो EF Core component में मौजूद होती है। Functionality that is specific to a database, for example MySQL server, Microsoft SQL server specific functionality is within the SQL server provider. तो यानी अगर कोई स्पेसिफिक SQL server की फंक्शनैलिटी है तो वो कहाँ मिलेगी? वो आपको SQL server provider के अंदर मिलेगी। और अगर आपके पास कुछ कॉमन प्रॉपर्टी है या कॉमन फंक्शनैलिटी है जो कि सारी डेटाबेस सपोर्ट करती हैं, वो आपको कहाँ मिलने वाली है? वो आपको EF Core के कंपोनेंट में मिलने वाली है। ये जो आपके पास डेटाबेस प्रोवाइडर्स हैं इनकी पूरी लिस्ट आपको माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पे मिल जाएगी, जहां से आप इन सारे प्रोवाइडर्स के बारे में जो है वो इंफॉर्मेशन रीड कर सकते हैं। So why need to use Entity Framework Core over EF six point X? तो अगर आपने ASP.NET MVC में काम किया है डॉट नेट फ्रेमवर्क के अंदर, तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर आप Entity Framework six point X को यानी उसके कोई भी वर्जन को यूज़ कर रहे होते, तो why we need to use Entity Framework Core? तो हम Entity Framework Core को क्यों यूज़ करें, हम Entity Framework 6 को भी यूज़ कर सकते हैं। तो आपके पास EF six is a stable and fully tested ORM technology and use in many application. EF Core also provides an experience similar to EF six point X. However, it is built upon a new set of components. So आपके पास जो एप्लीकेशन टारगेट करती हैं डॉट नेट कोर को, या आपके पास that is ASP.NET Core application, Universal Windows Platform application can not use EF as this requires the complete dot net framework. तो अगर आपकी एक एप्लीकेशन है जो कि डॉट नेट फ्रेमवर्क पे बनी है और वो कम्प्लीटली डॉट नेट फ्रेमवर्क पे बनी है, तो उसके लिए आपके पास EF Core को आप यूज़ नहीं कर सकते। अगर आपकी ऐसी एप्लीकेशन है जो कि डॉट नेट कोर फ्रेमवर्क को टारगेट करती है तो वहाँ पर आप EF 6 को यूज़ नहीं कर सकते। EF Core is more suitable for such application, although both of these release provide similar features. EF Core does not have the following features. तो आपके पास देखें, जो आपके पास है तकरीबन, क्योंकि ये इसके ऊपर ही बिल्ड किया गया है EF Core, तो बेसिकली सिमिलर फीचर्स हैं, पर आपके पास EF Core के अंदर कुछ फॉलोइंग फीचर्स जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ वो अवेलेबल नहीं है। Special type, complex value type, EDMX model format, lazy loading and store procedure की सपोर्ट आपके पास नहीं है। Complete list of features not available in EF Core and a side-by-side comparison with EF6 can be found at feature comparison. Uh, the EF Core does not support all features provided by the Entity Framework. However, following are some reason to use EF Core. Simple to get started. एक तो ये सिंपल है, उसी तरह से इसमें नो एसक्यूएल डेटाबेसेस की सपोर्ट है अलॉन्ग विद दी इन आपके relational database. It fits nicely in the ASP.NET MVC core setup. तो अगर आप ASP.NET MVC core application बना रहे हैं तो उसके अंदर ये ईजिली फिट इन हो जाता है। इंटीग्रेट्स वेल विथ लिंक, तो लिंक के साथ भी जो है ये इंटीग्रेट हो जाता है। Possible to use on Linux and Mac since it is based on dot net core along with Windows. तो आप इसको जो है वो क्या कर सकते हैं, लिनक्स और मैक पे भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये क्रॉस प्लेटफॉर्म है। और आपके पास अगर आप एक डॉट नेट कोर एप्लीकेशन बना रहे हैं तो basically it is better that you use EF Core instead of EF 6.x। So आज के इस लेक्चर के अंदर हमने बेसिकली EF Core के बारे में समझा कि EF Core क्या है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम जो है EF Core को इंस्टॉल करके देखेंगे कि EF Core को हम अपने एप्लीकेशन में किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं और उसके बाद हम फर्दर इसको यूज़ करेंगे और डेटाबेस कनेक्टिविटी सीखेंगे कि हम डॉट नेट कोर एप्लीकेशन के अंदर डेटाबेस कनेक्टिविटी कैसे कर सकते हैं।